Hello guys best and cheapest वाली T आठ सौ ultra T आठ सौ ultra two में आ चुकी है तो आइए देखते हैं दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। तो गाइस बॉक्स पैकिंग आपको इस तरीके की देखने की मिलती है। ये T800 ultra की है, ये ultra 2 की है। unboxing करते हैं तो इसमें एक यूजर मैनुअल मिलता है, एक वॉच है, ये एक सिलिकॉन का स्ट्रैप है और Wireless charger है। सेम आपको इसमें भी मिल जाती है, एक यूजर मैनुअल होती है, एक सिलिकॉन का स्ट्रैप, एक वॉच और Wireless charger दोनों में है। वॉच देखने में दोनों में ही सिमिलर आपको देखने को मिलेगी, सेम डिस्प्ले साइज भी सेम है दोनों का। ये देखिए 1.99 इन्फिनिट डिस्प्ले दी हुई है, दोनों में सेम डिस्प्ले है और बिल्ड क्वालिटी भी ऑलमोस्ट सेम ही है, कोई आपको डिफरेंस नहीं मिलती है इसमें। तो आइए अब ऑन करके देखते हैं कि क्या डिफरेंस है, डिस्प्ले क्वालिटी में फ़र्क है या नहीं। डिस्प्ले क्वालिटी भी आपको दोनों में सेम मिल जाती है। वॉलपेपर से इसमें ultra 2 में 2 के भी वॉलपेपर मिल जाएंगे, ये देखिए यहाँ पर। बट आप इसमें भी इंस्टॉल कर सकते हैं 2 के वॉलपेपर, आपको इसमें पर्सनल वॉलपेपर भी दोनों में सेट कर सकते हैं। तीनों बटन भी आपको दोनों में वर्किंग मिलती है, देखिए। और जो ये वाला बटन है इसको भी आप चूज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी आपको दोनों मिल जाता है। जो मेन डिफरेंस है वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ क्या है। आप जब सेटिंग में जाते हैं यहाँ पर तो सेटिंग्स में आपको देखिए सबसे पहले चेंज the watch, सीरी ये ऑप्शन मिलता है, फिर अबाउट मिलता है। बट इसमें अबाउट से पहले आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलता है। एक तो ये डायनेमिक आइलैंड का ऑप्शन दिया हुआ है, दूसरा टर्न your ये फ़ोन ऐसे ऑप्शन दिया हुआ है एक। तो ये वाला ऑप्शन जब आप ऑन करेंगे तो इसमें जेस्चर कंट्रोल ऑन हो जाएगी और यहाँ पे देखिए डायनामिक आइलैंड का यहाँ पे साइन बना हुआ आ गया। जो भी नोटिफिकेशंस आएंगे वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा ये ऊपर। और साथ ही जब भी कॉल आएगी तो आप बिना टच किए इसको कॉल पिक कर सकते हैं। आपको जस्ट ऐसे ऊपर करना है और फिंगर जैसे यहाँ पे बना हुआ है फिंगर को ऐसे करना है आपको और कॉल जो है वो पिक हो जाएगी। तो जेस्चर कंट्रोल का इसमें एक और फीचर ऐड कर दिया गया है ultra 2 T800 ultra 2 में। बाकी सारा कुछ आपको सेम ही मिलेगा दोनों वॉचेस में। ये मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से भी सेम है, ये देखिए ऊपर करते हैं तो सेम ही, इंटरफेस भी सेम आता है इसमें। इंटरफेस आप अलग-अलग चेंज कर सकते हैं, दोनों वॉचेस में आप इंटरफेस चेंज कर सकते हैं और सेम ही दिए हुए हैं। आइकन्स भी दिए हुए हैं वो भी सेम सेम दिए हुए हैं इंटरफेस में, ये देखिए सेम दिया हुआ सारा कुछ। टच भी सेम वर्किंग है, बट इसकी टच लैग नहीं करती है, बहुत स्मूथ टच दिया हुआ है। जो क्राउन बटन है वो भी आपको स्मूथ वर्किंग मिल जाता है, ये देखिए, और बहुत ही फास्ट चलती है। बैक साइड में भी सेंसर दिया हुआ है, दोनों ही वॉचेस में बिल्कुल सेम ही है। और मेन डिस्प्ले पे अगर आप इस तरफ को स्लाइड करते हैं यहाँ से वॉलपेपर चेंज होते हैं, ये भी दोनों में सेम दिया हुआ है। अब मैं शॉर्ट में आपको इसके फीचर्स बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको ब्लूटूथ कॉलिंग मिल जाती है, साथ में ही आप कुछ कॉन्टैक्ट्स इसमें सिंक कर सकते हैं। हार्ट रेट, बीपी ये चेक करने के लिए बैक साइड में सेंसर दिया हुआ है, हेल्थ एक्टिविटीज़ के लिए भी दिया हुआ है, यहाँ पे स्पोर्ट्स ट्रैकिंग के लिए वाला बटन दिया हुआ है। स्पोर्ट्स में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं।
नेक्स्ट हम इसमें देखते हैं, यहाँ पे कैमरा कंट्रोल करने का ऑप्शन दिया हुआ है, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं आप, वॉच रीसेट करने के लिए दिया हुआ है, वेदर शो करने के लिए, लुकिंग फॉर फोन कर सकते हैं जब भी ये कनेक्ट होगी। इसकी जो एप्लीकेशन है हाई वॉच प्रो की है, इसमें आपको डिटेल मिल जाएगी कैसे कनेक्ट करना है सारी। नेक्स्ट इसमें स्लीप मॉनिटरिंग का, मेन्यू स्टाइल चेंज करने का, मैसेजिंग का, स्टॉप वॉच मिल जाती है, क्यूआर कोड दी हुई है इसकी एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए। साथ में यहाँ पे मोर में मोर में वही सेटिंग्स दी हुई है। फेसबुक, व्हाट्सअप, इन सब के आपको आइकन्स देखने को मिलते हैं, बट इनके नोटिफिकेशंस आएंगे, इसमें आप रिप्लाई नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे गेम में एक फाइटर पायलट नाम की एक गेम दी हुई है, देखिए ये आप इसमें गेम खेल सकते हैं। साथ ही इसमें आपको कैलकुलेटर भी मिल जाता है, कैलेंडर मिल जाती है इसमें आपको, ब्रीथ इन ब्रीथ आउट के लिए एक ऑप्शन दिया हुआ है। तो ये फीचर्स इसमें आपको देखने को मिलते हैं। और इस वॉच में आप जो है आप सेट टाइम सेट डेट ये भी आप कर सकते हो बिना फ़ोन के यूज़ किए। अदरवाइज फ़ोन से कनेक्ट करना पड़ता है, उसके बाद ही आप यूज़ कर पाते थे, बट यहाँ पर बिना फ़ोन के आप कर सकते हैं डेट और टाइम सेट।
गाइस जैसा कि आपने देखा T800 Ultra 2 में अब डायनेमिक आइलैंड मिल जाती है आपको, जेस्चर कंट्रोल मिल जाती है, तो बहुत ही अच्छा एक फीचर इसमें अपग्रेड किया गया है। तो आपको अब ये वाली स्मार्ट वॉच कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसे परचेज कर सकते हैं। इस तरह की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much guys.